हाय दोस्तों, this is Gurdeep Singh, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं Unsportsman like foul में, जो कि basketball में एक इंपॉर्टेंट फाउल माना जाता है। Unsportsman like foul कौन सा होता है वो आपको मैं कंप्लीट इस video में बताऊंगा, तो video को लास्ट तक देखना। अभी मैं आपको बता देता हूं कि Unsportsman like foul का इशारा Referee कैसे देगा। सबसे पहले Referee whistle करेगा और गेम स्टॉप हो जाएगी। जैसे ही प्लेयर उसकी तरफ देखेंगे तो वो दोनों हाथों को ऊपर करेगा और राइट हैंड को लेफ्ट हैंड से पकड़ के Unsportsman like foul का इशारा दे देगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये कॉन्टैक्ट फाउल है। कोई भी प्लेयर ओपोनेंट प्लेयर को अगर हार्ड कॉन्टैक्ट करता है तो उसको हम Unsportsman like foul में काउंट करते हैं, जो कि खेल भावना से नहीं किया गया हो और उसमें कोई भी खेल भावना नहीं है, जानबूझ के प्लेयर को चोट लगाने के चक्कर में या उसको इंजर्ड करने के चक्कर में हम फाउल जो भी करते हैं वो Unsportsman like foul में काउंट होता है। उसके बाद कोई भी प्लेयर अगर फास्ट ब्रेक में जा रहा है, कोई दूसरा प्लेयर वहाँ पे नहीं है और ओपोनेंट प्लेयर आपको पीछे से अटैक करता है। मैं सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ। अगर मान लो मेरे पास बॉल है और मैं बॉल जो है रिंग में डालने के लिए जा रहा हूँ, लेअप लेने के लिए जा रहा हूँ और कोई भी दूसरा प्लेयर वहाँ पे नहीं है और ओपोनेंट प्लेयर पीछे से फास्ट भाग के आता है और मेरे को पीछे से धक्का देता है या पकड़ता है, कुछ भी करता है, तो उसको भी हम Unsportsman like foul में काउंट करते हैं। अभी फास्ट ब्रेक का मैं आपको आ, मतलब समझा देता हूँ। एक किसी भी कोर्ट में गेम चल रही है, बॉल उधर ही चल रही है, मैं अपनी टीम को छोड़ के ओपोनेंट के कोर्ट में चला जाता हूँ और मेरा प्लेयर एकदम से मेरे को पास दे देता है और बॉल मेरे पास आ जाती है। उस कोर्ट में कोई नहीं है और मैं आराम से बॉल को शूट करने के लिए जा रहा हूँ, लेअप लेने के लिए जा रहा हूँ और कोई दूसरा प्लेयर, ओपोनेंट प्लेयर स्पीड से भाग के पीछे से आके मेरे को अटैक करता है, तो उसको हम Unsportsman like foul में काउंट करते हैं। उसके अलावा फोर्थ क्वार्टर के लास्ट टू मिनट में, fourth quarter means last quarter के टू मिनट में, मान लो ए टीम को थ्रो इन मिला है, Referee के हाथ में बॉल है और ओपोनेंट प्लेयर उसी के प्लेयर को जिसको वो पास करने वाला है उसको बार बार धक्का दे रहा है, जानबूझ के उसको पकड़ रहा है, उसको बॉल लेने की वो बहुत कोशिश कर रहा है पर उसको बॉल लेने नहीं दे रहा है, जानबूझ के उसको धक्का दे रहा है, तब भी Referee जो है Unsportsman like foul उसको दे देगा। ये सब कुछ कारण हैं जो Unsportsman like foul में हम काउंट करते हैं। अभी हम बात करते हैं कि पेनल्टीज क्या दी जाएगी। जिस भी प्लेयर ने Unsportsman like foul किया है उसके नाम पे Unsportsman like foul भरा जाएगा स्कोर शीट में। उसके अलावा दूसरी टीम को, ओपनिंग टीम को टू फ्री शॉट दिए जाएंगे और उसी टीम को बॉल पोजीशन भी दी जाएगी सेंटर लाइन से।
यानी कि ओपोनेंट टीम के फ्रंट कोर्ट में टेबल ऑफिशियल के ऑपोजिट साइड से सेंटर लाइन से बॉल पोजीशन दी जाएगी, यानी कि थ्रो इन दिया जाएगा। अगर प्लेयर एक्ट ऑफ शूटिंग में है, मींस वो शूट करने वाला था बॉल को और तब उसके ऊपर फाउल होता है, तब उसको टू फ्री शॉट दिए जाएंगे। अगर वो थ्री पॉइंट शूटिंग लाइन के अंदर से बॉल को शूट कर रहा है तो प्लेयर को टू फ्री शॉट दिए जाएंगे। अगर शॉट काउंट हो जाता है तो वन एडिशनल शॉट दिया जाएगा। अगर वो थ्री पॉइंट शूट ले रहा है और अगर शॉट हो जाता है तो वन फ्री शॉट उसको एक्स्ट्रा मिलेगा, एक एडिशनल शॉट मिलेगा। अगर बॉल काउंट नहीं होता है, शॉट काउंट नहीं होता है, तो उसको तीन फ्री शॉट दिए जाएंगे और उसी टीम को बॉल पोजीशन सेंटर लाइन से दी जाएगी। अगर कोई भी प्लेयर दो technical foul कर देता है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। अगर वो एक technical foul एक Unsportsman like foul करता है तब भी वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। अगर वो दो Unsportsman like foul करता है तब भी वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। जैसे उसको डिस्क्वालीफाई करेंगे तो उसको जो पेनल्टी है वो Unsportsman like foul की दी जाएगी। अभी मैं थोड़ा आपको ग्राउंड में ले चलता हूँ, जो जो मैंने बताया है उसको मैं ग्राउंड में आपको इजीली समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हो कि मैं आपको जो फास्ट ब्रेक वाला बता रहा था कि वो उसको हम कैसे Unsportsman like foul में काउंट करते हैं। फॉर एग्जांपल उस कोर्ट के अंदर अपना गेम चल रहा है और मैं अपने प्लेयर को पास देने के लिए बोलता हूँ, मैं अकेला यहाँ पे खड़ा हूँ और मेरे को वहाँ से पास आता है और सीधा मैं डायरेक्ट मैं अपने पास पास ले लेता हूँ। और मैं यहाँ पे अभी देखो कोई प्लेयर नहीं है, फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए कोई प्लेयर नहीं है और मैं बॉल को ले जाके अभी मैं शूट करने के लिए जाने वाला हूँ, मैं लेअप लेने वाला हूँ। कोई प्लेयर, ओपोनेंट प्लेयर स्पीड से भाग के आता है और जैसे ही मैं बॉल को लेअप के लिए छोड़ने वाला हूँ, जैसे लेअप लेने के लिए छोड़ने वाला हूँ, जब मैं बॉल को ईजिली लेके जा रहा हूँ तो पीछे से कोई प्लेयर मेरे को पकड़ लेता है या मेरे को धक्का दे देता है या फिर मैं गिर जाता हूँ या मेरे को डिस्टर्ब कर देता है, तो तुरंत Unsportsman like foul की विसल जो है रेफरी बजा देगा। और ये वो सेंटर लाइन है जहाँ से प्लेयर को जो है थ्रो इन दिया जाएगा। जिस टीम के ऊपर Unsportsman like foul हुआ है, जिसको टू फ्री शॉट दिए गए थे, उसी टीम को दोबारा इस सेंटर लाइन से बॉल पोजीशन दिया जाएगा टेबल ऑफिशियल के ऑपोजिट साइड में। मान लो अगर टेबल ऑफिशियल इस तरफ है तो इसके ऑपोजिट साइड में दिया जाएगा, अगर टेबल ऑफिशियल उस तरफ है तो इस तरफ से बॉल को दिया जाएगा।